भाई और बहनों, मेरा खुद का, हमारी सरकार का ये हमेशा विश्वास रहा है कि कामगार के काम को मान मिलना चाहिए, उसे सम्मान मिलना चाहिए। विकास तभी सार्थक हो जब सामान्य मानवी की आवश्यकताओं का ध्यान रखते हुए कार्य किए जाए। और मैं हमेशा कहता हूं कि डिग्निटी ऑफ लेबर ये हमारे देश में हमने संस्कार के रूप में पल्लवित पुष्पित करने की जरूरत है। श्रम एव जयते, श्रम का जय जयकार, श्रमिक का जय जयकार, वही देश को आगे ले जाता है। यही सबका साथ सबका विकास की भावना का सार है। यही कारण है कि हमने श्रमिकों से जुड़े कानूनों में भी श्रमिकों के हितों को सुनिश्चित किया है। जो संस्थान केंद्र सरकार के दायरे में आते हैं, वहां बीते पांच वर्षों में न्यूनतम पारिश्रमिक में बयालीस प्रतिशत की वृद्धि की गई है, बयालीस परसेंट। पहले जहां महीने में दस हजार रुपए की आय वाले कामगार साथी को बोनस मिलता था, अब उस आय सीमा को बढ़ाकर अगर इक्कीस हजार रुपये भी उसकी आय होगी तो भी बोनस मिलेगा। कामगारों के लिए ग्रेच्युटी की सीमा को भी दस लाख रुपए से दो गुना बढ़ाकर बीस लाख रुपया किया गया है। साथियों, हमारी सरकार ने बेटियों को कार्य क्षेत्र में अनुकूल वातावरण दिलाने के लिए भी अनेक कदम उठाए हैं। मातृत्व के बाद बहनों बेटियों को काम ना छोड़ना पड़े, इसके लिए मातृत्व अवकाश को बारह हफ्ते से बढ़ाकर सीधा छब्बीस हफ्ते किया गया है। दुनिया के समृद्ध देशों में भी ऐसी व्यवस्था नहीं है जो हमारे देश में है। भाई और बहनों, महिला कर्मियों को लेकर जो एक बड़ी विसंगति हमारे का, कानून कायदों में थी, उसको भी दूर किया गया है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हमारी बेटियां अंडरग्राउंड खदानों में काम नहीं कर सकती थी, कानून रोकता था। हमने इस कार्य क्षेत्र में जो भेदभाव था उसको मिटा दिया। इसी तरह देश की सेना में भी बेटियों के लिए नए अवसरों के रास्ते हमारी सरकार ने खोल दिए हैं।